परिचए प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि कोई छोटा सा बच्चा एक वयस्क कैसे बनता है? आईए जानें कि हम अपने जीवन के विभिन्न चरणों में कैसे विक्सित होते हैं? आउ सीखें बता पाएंगे कि विकास क्या होता है? किसी बच्चे के विकास के विभिन्न चरणों के बारे में बता पाएंगे? विकास जैसा कि हम जानते हैं, हर जीविच चीज का आकार अक्सर बढ़ता है लंबाई या वजन में इस वृद्धी को ही विकास कहते हैं बाल अवस्था प्यारे दोस्तों, क्या आप यहां इस लड़की को देख पा रहे हैं? ये है मोनी क्या आप जानते हैं कि ये केवल रेंग सकती है, लेकिन चल नहीं सकती? इसे बाल अवस्था काल कहते हैं शुरुवाती बचपन एक देखो, अब ये थोड़ी मदद के जरिये चल सकती है अब ये अपने खिलोनों के साथ खेल सकती है अब मोनी बड़ी हो चुकी है आप देख सकते हैं कि वह अब बिना मदद के आसानी से चल सकती है यहां हम देख रहे हैं कि वह एक ट्राइसिकल चला रही है वह खुश है वह ब्लॉकों का टावर बना सकती है ये इसके बच्पन का शुरुवाती चरण है मध्यबच्पन दोस्तों देखिए मोनी अब स्कूल जा रही है अब वह बड़ी हो गई है शाम को वह अपनी साइकल चलाती है उसे काटून फिल्में और कॉमेडी शो टेलिविजन पर देखना अच्छा लगता है ये उसके बच्पन का बीच वाला हिस्सा है बच्पन का आखरी हिस्सा अब मोनी बिना किसी की मदद के बहुत तेज भाग सकती है और कूच सकती है अब उसे डर नहीं लगता वह डान स्केट सीख रही है वह मैदान में अपने दोस्तों के साथ खेलती है ये उसके बच्पन का आखरी हिस्सा है किशोर अवस्था कुछ समय बाद मोनी में और बदलाव आएगा और भै अपनी बड़ी बहन जैसी दिखने लगेगी आपको आसानी से उसके शरीर में और बदलाव दिखेंगे इस चरण को किशोर अवस्था कहते हैं इस चरण में हम आसानी से किसी लड़के और लड़की में उनके लक्षणों के आधार पर अंतर कर सकते हैं लोग अलग दिखते हैं हमारे शरीर की विकास प्रक्रिया के दौरान हम में बहुत से परिवर्टनाते हैं यही बदलाव हमें वह बनाते हैं जो हम हैं इसी लिए ये हमें बाकी लोगों से अलग बनाते हैं हमने क्या चर्चा की? हर जीवित चीज बढ़ती है और उसके आकार में बदलाव आता है बाल अवस्था, शुरुवाती बचपन, बचपन का मध्य भाग, बचपन का आखरी भाग और किशोर अवस्था किसी बच्चे के विगास के अलग-अलग चरण हैं लोग इसलिए अलग दिखते हैं क्योंकि वे बढ़ रहे होते हैं झालग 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